नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि एक करोड़ से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों के लिए आ गई है बड़ी खुशखबरी। 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को सरकार की तरफ से बड़ा तोहफा, बेसिक सैलरी में आठ हजार रुपये की बढ़ोतरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि नए साल पर करोड़ों कर्मचारी और पेंशन भोगियों को सरकार की तरफ से कौन-कौन से बड़े तोहफे मिलने जा रहे हैं और जो बेसिक सैलरी में आठ हज़ार रुपये की बढ़ोतरी होगी उससे केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में कितना इजाफा होगा। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनके नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र सरकार के एक करोड़ से ज्यादा केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों को खुश करने के लिए सरकार महंगाई भत्ते में पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी करने जा रही है, जिसके बाद केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता इक्यावन प्रतिशत हो जाएगा। जैसे ही केंद्रीय कर्मचारी का महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत या पचास प्रतिशत को क्रॉस करेगा तो एचआरए में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी, जिसके बाद केंद्रीय कर्मचारियों का एचआरए तीस प्रतिशत हो जाएगा। केंद्र सरकार 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को खुश करने के लिए बेसिक सैलरी में कर रही है जबरदस्त बढ़ोतरी। दोस्तों, सातवें वेतन आयोग के तहत सैलरी पाने वाले केंद्रीय कर्मचारियों के लिए फिटमेंट फैक्टर की जो डिमांड थी वो डिमांड अब पूरी होने वाली है। एक फरवरी को अंतरिम बजट में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर में इजाफा कर सकती है, जिसके बाद केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी में इजाफा हो जाएगा। अंतरिम बजट के बाद देश में आम चुनाव का ऐलान हो जाएगा। ऐसे में सरकारी कर्मचारियों को खुश करने के लिए बजट में ये ऐलान हो सकता है। वहीं कर्मचारी यूनियन को भी उम्मीद है कि सरकार उनकी इस मांग को मान सकती है और बजट में इसका ऐलान करेगी। मौजूदा समय में फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात है। बढ़ोतरी के बाद केंद्रीय कर्मचारियों का फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव छः आठ हो जाएगा और बेस न्यूनतम वेतन अठारह हजार रुपये से बढ़कर सीधा छब्बीस हजार रुपये हो जाएगा। अगर किसी का ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये है तो उसकी बेसिक सैलरी पंद्रह हजार पाँच सौ रुपये होगी। ऐसे में कर्मचारियों की कुल सैलरी उनतालीस हजार आठ सौ पैंतीस रुपये होगी। कर्मचारियों की डिमांड पर जो फिटमेंट फैक्टर है तीन दशमलव छः आठ हो जाता है तो बेसिक सैलरी छब्बीस हजार रुपये हो जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।